हेलो फ्रेंड फूट फूट फूटनेस बीटे और मॉर फ्रेंड आज हम अंसी की बीज के बारे में जानेंगे कि वो हमारी मुटापर में हमारी किस प्रकार मदद करता है वो हमें किस प्रकार हमें हमारी फैट को कौन करता है और हमें पहले से प्कला करता है मैं आज उसके बारे में आपको बताने जा रही हूँ और उसके पाइदे भी बताऊंगी और उसमें किस प्रकार आपको क्या-क्या ध्यान रखने होंगे अपको वल्से की वीच की कितनी मात्रा में आपको लेना है वो जानना बहुत जोरुरी है यह मैं स्टांट करती हूँ ओश्य और हमें अनसी की वीच हमारी कि स्मारा, हमारी मुटापे से हर्प मुटापे से है लड़ने से तो फ्रेंड आज मैं बताने जारी हूँ अज़ी की भीज जो है हम में बहुत चीजों में फैदा करते हैं लेकिन आज मुटाफे के बार में जाना चाहते हैं तो वो हमारे केलेस्ट्रोल लेवल को बालेंस रखते हैं और वो हमारे में डबुज में को बढ़ाते हैं जिसके कारण हमारा केलेस्ट्रोल लेवल जो है वो डाउन हो जाता है और हमारे फैट नहीं बनने दिता है आप लोग सभी जानते हैं कि यह से किवीज की तासिर बहुत करम होती है इसी कारण वो हमारे जम्में हुए जिद्धी से जिद्धी फैट को भी मेल्ट करके हमारे स्वेटिंग के तुरू हमारे बाहर करते हैं हमारे बोडी से इसलिए मैं आपको एक टिप्स भी देना चाहती हूं कि आप अगर अलसे की भी जब भी लेते हैं तो प्लीज प्रेंड आप रोजाना 6-7 लीटर वाटर प्लीज जरू पीए जिसके कारण वो पसीनी के तुरू आपके जमी वेफ्रेट को मेल्ट करके निकाल सकते हैं और अब हम बताने जारी हूं मैं कि किस तरह उससे सेवन करना चाहिए और कितने मात्रा में सेवन करना चाहिए तो फ्रेंड अगर आप खाली पेट सवेरी सवेरे लेते हैं एक समच इसे की बीच आप चाहे तो वैसे भी ले सकते हैं नहीं तो उसे हलका सब फ्राई करके बिदाउट वाइल के फ्राई करके आप उसे मिकसे जार में आप उसे पाउडर फॉर्म में करवर्ट कर ले और फिर आप उसे मॉर्निंग टाइम खाली फिर आप उसे समच ले गुनगुने पानी के साथ है और उसके बाद कोशिश करें फ्रेंड के आप दो ग्लास गुनगुना पानी दो घंटे के अंदर पीए जिसके कारण वो जल्दी से जल्दी हमारे फैट को बंड करने में हेल्प करेगा अब हम आपसे अगले वीडियो में मिलते हैं अगर आपको और कोई वीडियो के तुरू अगर आपको कोई कोस्टन हूँ तो प्लीज आप हमसे कमेंट वोक्स में टाइप करके पूश सकते हैं जोरो इसके फैलेकर और बहुत सारे फैयदे यह मैरा बहुत सारे चीज़ों जना जा आ झाल ना है तो आपको